नमस्कार दोस्तों, D five channel Hindi देख रहे सभी दर्शकों का मैं धर्मेंद्र संधू स्वागत करता हूं। देवों के देव महादेव भोले शंकर की स्तुति देवी देवताओं संग इंसानों की ओर से सबसे अधिक की जाती है। इसका प्रमुख कारण भगवान शंकर का भोला होना माना गया है। भगवान शंकर अपने भक्तों की तपस्या से प्रसन्न होकर उनकी सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं, तभी तो भगवान शिव को भोलेनाथ कहकर पूजा जाता है। आज हम आपको भगवान शिव के उन पावन मंदिरों की जानकारी देंगे जिन मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण सहित पांडवों ने भारत के आठ स्थानों पर शिवलिंगों को प्राण प्रतिष्ठित किया। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन ने की शिवलिंग की स्थापना। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में हुए महाभारत युद्ध से पहले भगवान श्री कृष्ण व अर्जुन ने भोलेनाथ का आशीर्वाद हासिल करने के लिए स्थानेश्वर शिवलिंग को प्राण प्रतिष्ठित किया। युद्ध से पहले यहाँ पर इन्होंने पूर्ण विधि विधान से पूजन किया। यह स्थान आज भी भक्तों के लिए बेहद पावन स्थलों में से एक है। पांच शिवलिंगों को किया यहाँ स्थापित। दीव से करीब तीन किलोमीटर की दूरी पर गंगेश्वर महादेव मंदिर स्थापित है। अज्ञातवास के दौरान पांचों पांडवों और द्रौपदी ने इस मंदिर में एक साथ पांच शिवलिंगों को स्थापित किया। इस दौरान वह प्रतिदिन इन शिवलिंगों का पूजन करते थे। महर्षि वेदव्यास ने करवाई थी शिवलिंग की स्थापना। उत्तरप्रदेश में बाराबंकी जिले की रामनगर तहसील में बनवास के दौरान पांडवों ने महर्षि वेदव्यास की आज्ञा से हवन यज्ञ कर वहां पर शिवलिंग की स्थापना की थी। इस शिवलिंग को लोधेश्वर महादेव मंदिर के नाम से पूजा जाता है। मन की उलझन दूर करते हैं भयहरण महादेव। उत्तरप्रदेश के प्रतापगढ में अज्ञातवास के दौरान पांडवों ने मन की उलझन व अनजाने भय को समाप्त करने के लिए यहाँ पर भयहरण महादेव शिवलिंग की स्थापना की। इस मंदिर में आज भी भक्त अपनी उलझन और भय को दूर करने के लिए आते हैं। ममलेश्वर महादेव में मौजूद है दो सौ ग्राम का गेहूं का दाना। अज्ञातवास के दौरान हिमाचलप्रदेश पहुंचे पांडवों ने यहां पर ममलेश्वर महादेव मंदिर में शिवलिंग की स्थापना की। इस मंदिर में पड़ा दो सौ ग्राम गेहूं का दाना भक्तों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, जो पांडवों के इस मंदिर के साथ नाते को प्रमाणित करता है। लाखामंडल में स्थापित किया पांडवों ने शिवलिंग। मौजूदा उत्तराखंड में लाक्षागृह से बच निकलने के बाद पांडव लंबे समय तक यहां रुके थे। अपने इस आवास के दौरान पांडवों ने अपने आराध्य भगवान शिव की स्तुति के लिए शिवलिंग की स्थापना की थी। ऋषि भारद्वाज के कहने पर की थी शिवलिंग की स्थापना। उत्तरप्रदेश में इलाहाबाद के प्रतापगढ के पास पांडवों ने एक शिवलिंग की स्थापना ऋषि भारद्वाज के कहने पर की थी। यह शिवलिंग पांडवों ने अपनी पाटलिपुत्र यात्रा के दौरान स्थापित किया था। इस शिवलिंग को पड़िला महादेव और पांडेश्वर महादेव के नाम से भी जाना जाता है। प्रागपुर में है कालीनाथ शिवलिंग।
हिमाचल की कांगड़ा घाटी के प्रागपुर गांव में बनवास के दौरान पांडवों ने यहां पर श्री कालीनाथ महाकालेश्वर शिवलिंग की स्थापना की थी। यह मंदिर इस क्षेत्र में बेहद पावन स्थलों में से एक है। यहाँ पर हर मन्नत पूर्ण होती है। तो दोस्तों, ये थी भगवान श्री कृष्ण सहित पांडवों द्वारा स्थापित किए गए शिवलिंगों से जुड़ी जानकारी। ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे। जुड़े रहिए D five channel Hindi के साथ।